Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए चार करोड़ शेयर्स और वो भी Tata Motors के। सबसे इंपॉर्टेंट बात, Rakesh Jhunjhunwala जी का नाम। अब आप कहोगे यार ये Tata Motors तो बिल्कुल गिर रहा है, नीचे लेवल पे है और Rakesh Jhunjhunwala जी का नाम जुड़ रहा है और चार करोड़ शेयर्स उन्होंने खरीदे, ऐसी बात निकल के आ रही है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, फिर आपके दिमाग में क्वेश्चन आता है, क्या ये सच बात है? देखिए, किसी भी चीज़ को ऑथेंटिक सोर्सेज के द्वारा पता करना ज़रूरी है। शेयर मार्केट में बहुत सारी चीज़ें चलती रहती है, सच बात है या नहीं है उसको जानने के लिए आपको कहीं दूर नहीं जाना। बीएसई की वेबसाइट पे जाइए, खोल के देखिए कि ये सच बात है या नहीं है, आपको सारा सब कुछ पता लग जाएगा, क्लियर हो जाएगा। जी हाँ, तो देखते हैं Tata Motors के इस नंबर्स को, साथ के साथ टेक्निकल फंडामेंटल एस्पेक्ट से समझने की कोशिश करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Tata Motors का शेयर 127 के प्राइस पे ट्रेड अभी के टाइम पे और 19% के आसपास की डिलीवरी इसमें फ्राइडे को देखने को मिली है। अब ये बात आती है यहाँ पे Tata Motors की, जब मैं बात तो कर रहा हूँ, जरा फंडामेंटल देखिए। 42,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन कंपनी के ऊपर बहुत ज़्यादा उधार हो चुका है। एक चौबीस हज़ार करोड़ का कंपनी के ऊपर उधार है। जैगवार एंड लैंड रोवर की हालत ख़राब है, उसके बावजूद आपने देखा Rakesh Jhunjhunwala जी के नाम इतने शेयर्स दिख रहे हैं। ऐसे मामले में बहुत सारे लोगों के मन में क्वेश्चन आता है कि ऐसे मामले में यहाँ पे क्या ये सच बात है, क्योंकि आपने देखा होगा जब बात चल रही थी जेपी एसोसिएट्स की, वहां पे भी Rakesh Jhunjhunwala जी की बड़ी होल्डिंग आपने देखी होगी, जब शेयर 10-12 रुपए के आसपास चल रहा था, उसके बाद शेयर बिल्कुल नीचे आ गया। तो इस तरीके से सिचुएशन होती है और हमेशा आप ठीक है फॉलो कीजिए बड़े इन्वेस्टर को, लेकिन मानना है अपना मानना है कि हाँ आपने देखा यहाँ पे Rakesh Jhunjhunwala जी ने इन्वेस्टमेंट करी है, क्या रेट है, क्या प्राइसेस है, उसके बाद आपको खुद की एनालिसिस भी एक थोड़ा सा करनी चाहिए कि हाँ क्या मैं सही कर रहा हूँ, क्यों मैं खरीद रहा हूँ इसको, क्योंकि ब्लाइंडली जब आप बाई करते हो, क्योंकि बड़े लोग हैं वो अपना प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे टाइमली, या होल्डिंग कम कर देंगे या बढ़ा देंगे, जो भी सिचुएशन है, और तब तक आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, आप वो एक्शन नहीं ले पाओगे। इसलिए आपकी अपनी एनालिसिस भी उसके ऊपर जरूर होनी चाहिए। अब Tata Motors के शेयर को आप देखिए जरा, रेवेन्यू की अगर मैं बात करूं तो रेवेन्यू देखिए किस तरीके से एक बार तो 3 लाख करोड़ के आसपास का रेवेन्यू पहुंच चुका था, जो कि अब गिरता हुआ नजर आ रहा है। और अगर मैं प्रॉफिटेबिलिटी की बात करूं तो पिछले कुछ टाइम में बड़े लॉसेस इसने दिखाए हैं, डेट कंपनी के ऊपर ऑलरेडी बहुत बढ़ चुका है, तो उसके बावजूद भी Rakesh Jhunjhunwala जी ने होल्डिंग बढ़ाई है या नहीं बढ़ाई है, क्वेश्चन की बात है। तो जरा देखते हैं, क्वेश्चन को देखने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे देखिए, जब बड़े इन्वेस्टर की होल्डिंग है, जब इनका नंबर बड़ा हो जाता है तभी यहाँ पे देखने को मिलता है। देखिए अगर दो दिसंबर 2019 की बात की जाए तो कोई होल्डिंग यहाँ पे Rakesh Jhunjhunwala जी की नहीं थी। ये दो लाख से ऊपर वाली कैटेगरी में वो आते हैं, नहीं थी। उसके बाद फिर से अगर मैं बात करूँ 2000 मार्च की बात करें तो मार्च में भी उनकी कोई भी होल्डिंग इसमें नहीं थी, क्लियरली देखिए। और अगर जून तक की बात करूँ तो जून तक में भी कोई होल्डिंग Rakesh Jhunjhunwala जी की नहीं थी, देख सकते हो आप। ये बिल्कुल नंबर, कोई नाम नहीं है Rakesh Jhunjhunwala जी का यहाँ पे। हाँ, चौदह लाख सत्तासी हजार रिटेल निवेशकों का नाम जरूर जुड़ा है म्यूचुअल फंड्स के। जून क्वार्टर में ऑलमोस्ट म्यूचुअल फंड के पास कितने शेयर्स थे, ऑलमोस्ट मैं कहूँगा ये एक करोड़ इक्यानवे लाख शेयर इनके पास थे। देख सकते हो आप, एक करोड़ इक्यानवे लाख नहीं बल्कि उन्नीस करोड़, एक करोड़ नहीं उन्नीस करोड़ सोलह lakh shares, nineteen crore sixteen lakh shares mutual fund वालों के पास थे। और जिसमें फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशकों के 48 कितने हैं, 48 करोड़ शेयर्स फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशकों के पास भी थे, बड़ी होल्डिंग। लेकिन अब जरा ध्यान दीजिए, सितंबर में चीजें बदली। चीजें बदलने के साथ साथ म्यूचुअल फंड वालों की होल्डिंग तो मुझे कम होती हुई नजर आई, ऐसा लगा कि प्रॉफिट इन्होंने बुक किया। फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशकों की अगर मैं होल्डिंग की बात करूं तो ज़्यादा डिफरेंस मुझे देखने को नहीं मिला, लेकिन मैं कहूंगा जो नंबर देखने को मिल रहा है करोड़ों में एक नया नाम जुड़ गया, Rakesh Jhunjhunwala जी, जो कि अपने आप में एक बड़ी खबर बन जाता है जहां पे Rakesh Jhunjhunwala जी का नाम जुड़ता है, क्योंकि ये कहे जाते हैं इंडियन मार्केट में वॉरेन बफे। ये देखिए अब आप चार करोड़ शेयर्स, तो आपने ये नंबर देखा तो हाँ भाई ये सच बात है, Rakesh Jhunjhunwala जी के पास चार करोड़ शेयर्स। ये मैं दिखा देता हूँ आपको नंबर, ये हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ। देखिए चार करोड़ शेयर्स 1.29% की होल्डिंग है। और जूम करते हैं आप नंबर्स को देख लीजिए कि चार के पीछे सात जीरो है या नहीं है, तो आपको दिख रहा होगा हाँ भाई चार के पीछे सात जीरो है, तो ये नंबर हो गया चार करोड़ शेयर्स। तो ये बिल्कुल ऑथेंटिक सोर्सेज यानी कि बीएसई इंडिया की वेबसाइट से मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे Rakesh Jhunjhunwala जी ने चार करोड़ शेयर्स खरीदे हैं। और कौन से, अब बात करें तो ये तो पूरे क्वार्टर का नंबर है। इस क्वार्टर के नंबर को अगर आप तसल्ली से देखोगे इन नंबर्स को, तो मैं आपको यही कहूंगा कि ये जुलाई, अगस्त, सितंबर इन तीन मंथ में खरीदे हैं। अब आपको देखना होगा कि भाई कैसे कब बड़ी खरीदारी आपको देखने को मिली, क्योंकि एक साथ तो नहीं, धीरे धीरे करके खरीदारी हो सकती है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ टेक्निकल पे, वहां पे बहुत सारी चीजें सीखने को आपको मिलेंगी, समझने को आपको मिलेंगी। अब सिचुएशन देखिए, मंथली चार्ट छह सौ रुपये के लेवल से Tata Motors का शेयर नीचे गिरा। और उससे इंपॉर्टेंट बात मैं रिटेल निवेशकों का काउंट जरूर आपके साथ शेयर करना चाहूंगा कि यहाँ पे रिटेल निवेशक 14 लाख से बढ़ के 15 लाख रिटेल निवेशक है। Tata Motors में लगातार रिटेल निवेशकों का काउंट बढ़ता जा रहा है। अब यहाँ पे 15 लाख लोग इन्वेस्टेड है, यानी कि शेयर का प्राइस जरूर नीचे है, लेकिन लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है और पिछले कुछ टाइम से बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से ये लोगों की संख्या बढ़ी है। और कुछ टाइम पहले जब देखोगे इन लेवल्स पे प्राइसिंग थी 2016 अक्टूबर में, तब रिटेल निवेशक बहुत कम थे, लेकिन जैसे जैसे यहाँ पे प्राइस गिरता आया, जो लोग कहते हैं भाई सस्ते में खरीद लो, सस्ते में खरीद लो, वो खरीदते रहे और फंसते रहे। और अभी 15 लाख लोग अपने को फंसा हुआ सा महसूस कर रहे होंगे। हाँ, लेकिन अब सिचुएशन बदलती हुई थोड़ा सा नज़र मुझे आ रही है और ऐसा लग रहा है कि एक बेस का फॉर्मेशन हो रहा है। अब आपको क्या कैसे बेस का फॉर्मेशन हो रहा है, लेकिन अभी भी अगर आप मार्केट में इन्वेस्ट करते हो कभी भी, तो आपका रिस्क को कैसे मैनेज करना वो आपकी पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए। जरा इस कैंडल को देखिए, इस बड़ी कैंडल को, ये कैंडल अपने आप में दर्शाती है ट्रेंड का रिवर्सल, लेकिन अकेले नहीं, इसका पूरा सपोर्ट आपको चाहिए। आप देखिए ये लोअर हाई लोअर लो की सीरीज बनती गई और मार्केट में गिरावट आती गई। ये बड़े टाइम फ्रेम यानी कि मंथली के हिसाब की करेक्शन थी, लेकिन सिचुएशन थोड़ा पॉजिटिव। जैसे मैं आपको इससे पहले भी इस लेवल पे मैंने आपके लिए वीडियो क्रिएट किया था कि हाँ चीज़ें बदल सकती हैं, लेकिन बशर्ते अगर आप मंथली चार्ट को फॉलो करते हो तो अभी थोड़ा सा और टाइम लग सकता है। ऑल्दो आप देखिए कि प्राइस कहाँ से कहाँ आ चुका है, डबल तक हो चुका है प्राइस, लेकिन उसके बावजूद भी चीज़ें धीरे धीरे बदलती हैं। लेकिन इन तीन चीज़ों को जब मैं देखूँ ना, इन तीन, एक नहीं तीन तीन ये लेवल्स है, इनको ज़रा ध्यान से देखिए। अब आपको कि इन लेवल्स को क्यों देखें, ये आप देखिए ये जनवरी 2019 का स्टार्टिंग का लेवल है, ये अभी कुछ टाइम पहले मिड ऑफ 2019 और ये अभी का, ये तीन पॉइंट जो लोज बन रहे हैं। लेकिन इन्हीं तीन लोज को जब आप देखोगे आरएसआई लेवल पे आपको तो एक, एक पॉजिटिविटी दिख रहा होगा, ऐसा लग रहा होगा कि हाँ स्ट्रेंथ लौट रही है स्टॉक में। ऐसा बहुत कम होता है। चलिए एक दो तो आप हो गया, एक दो बार तो चीज़ें बदल सकती है, लेकिन यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे भी आपने देखा, देखिए चीज़ें बदली, ये देखिए इसको कहा जाता है bullish divergence, hidden bullish force. लेकिन ये जरूरी नहीं है एकदम एक्ट कर रहे, लेकिन यहाँ पे थोड़ा और चीज़ें आपको इसके साथ चाहिए होती है, अकेले ये काम नहीं करता, और भी चीज़ें आप चाहिए होती है। अगर आप यहीं पे देखते तो इसके बाद भी शेयर के प्राइस में बड़ी गिरावट आपको देखने को मिली और फिर से ये तेजी आई है, फिर से करेक्शन आ सकता है। तो इसके पूरे रिवर्सल को आपको अकेले नहीं, साथ के साथ हायर हाई हायर लो की सीरीज इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाती है। अब समझने की कोशिश करते हैं। ये देखिए लास्ट टाइम पे भी उसी ट्वेंटी ई एम ए ने रेजिस्टेंस का काम किया, इस बार भी वही ट्वेंटी ई एम ए रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, तो ये लेवल क्रॉस होना इंपॉर्टेंट है। तो मुझे लगता है कि अगर यहाँ पे, अगर यहाँ पे पॉजिटिविटी आती है, देखिए positivity in the sense bullish cross, ये, ये देखिए ये सीरीज यहाँ पे भी अगर हमें बुलिश जॉइंट की फॉर्मेशन आती है तो हम कहेंगे हाँ भाई चीज़ें बदल रही है और ये पिछले हाई को भी पार कर दे तो और भी बढ़िया। लास्ट टाइम पे भी जब तेजी जरूर आई थी लेकिन ये पिछले हाई को पार नहीं कर पाया था प्राइस के टर्म में। तो आरएसआई के साथ साथ प्राइस को यूज कीजिए, प्राइस एक्शन आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। वीकली में क्या सिचुएशन है समझते हैं।
अब Rakesh Jhunjhunwala जी ने इन्वेस्टमेंट करी है। सबसे पहले उनके टाइम फ्रेम को देखिए, उनके जुलाई अगस्त सीरीज में ही इन्वेस्टमेंट है, यानी कि इस करेक्शन के बाद उनकी इन्वेस्टमेंट है। तो मुझे लगता है कि हाँ, ये जो बड़े टावर्स बने हैं ना, ये दो दो ये लेवल यानी कि 100 से लेके 120-25 के आसपास तक उन्होंने बड़ी खरीदारी यहाँ पे करी है इन रेंजेस में, क्योंकि यहीं पे बड़े टावर्स बनते हुए दिख रहे हैं। तो इन रेंजेस में पिछले तीन महीनों में यही बड़े टावर है, इनके हिसाब से ये बढ़िया एक मैं कहूँगा खरीदारी का मौसम। अब मैं आपको इंपॉर्टेंट पार्ट दिखा रहा हूँ, जरा ध्यान से देखिए। लास्ट टाइम पे भी ये ट्वेंटी ई एम ए के आसपास, फिफ्टी ई एम ए के आसपास का रेजिस्टेंस, इस बार भी सिचुएशन कुछ ऐसी बनती हुई नजर आई है जो 2020 के स्टार्टिंग में। फिलहाल कंडीशन भी अभी भी कुछ ऐसे ही बनती हुई नजर आ रही है, लेकिन अभी ये सपोर्ट ले रहा है फिफ्टी ई एम ए का, तो थोड़ा सा पॉजिटिविटी आपको देखनी पड़ेगी। जो ये करेक्शन चल रहा है इसके इसको ख़त्म, इसका रिजोल्यूशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप फ्रेश एंट्री लेना चाहते हो तो अच्छी बात है, ये पॉजिटिविटी है, ये करेक्शन मैं कहूँगा अच्छी बात है, लेकिन अभी थोड़ा सा मौका आपके लिए है कि करेक्शन को रिजॉल्व होने दीजिए, मौका आपको मिलेगा। डेली टाइम फ्रेम पे ये वो साइलेंस था, साइलेंस के बाद जो बड़े टावर्स खरीदे गए थे, देखिए थर्ड अगस्त, थर्ड अगस्त के साथ साथ इस रेंज में Rakesh Jhunjhunwala जी ने शेयर्स खरीदे हो सकते हैं। उसके बाद जो अभी 25 अगस्त के आसपास, यानी कि अगस्त के महीने में ही बड़ी बाइंग यहाँ पे हुई है, तो झुनझुनवाला जी ने कहीं ना कहीं इन लेवल्स पे, अगर मैं रेंज की बात जैसे कह रहा था सौ रुपये से लेके ऑलमोस्ट एक सौ तीस चालीस के आसपास तक इन्होंने एवरेज आउट इसी रेंज में शेयर्स की खरीदारी की हो सकती है। बट अभी हम Tata Motors को देखते हैं। Tata Motors डेली 150 के आसपास जरूर गया, लेकिन आरएसआई में वीकनेस, बिल्कुल सामने सामने आपको आरएसआई में वीकनेस देखने को मिल रही है। तो इसका मतलब अभी देखिए, इसका मतलब जो आरएसआई में भी आपका जो डाउन साइड मोमेंटम चल रहा है ये भी खत्म होना चाहिए अगर रेजोल्यूशन हो करेक्शन का तो। हाँ, 200 डे की सिंपल मूविंग एवरेज की लाइन बढ़िया सपोर्ट का काम कर रही है और कर सकती है अभी जो गिरावट आ रही है, लेकिन गिरावट के साथ साथ मुझे लगता है कि ये करेक्शन का रेजोल्यूशन अभी इंतजार आपको करना चाहिए। तो थोड़ा सा लेट खरीद लोगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर फिर से यहाँ पे प्राइसिंग जंप होता है और आरएसआई आपको मजबूती दिखा देगा कि भाई हम जो है रिवर्स होने जा रहे हैं, ये थोड़ा सा जल्दी आपको बता देगा हम भाई रिवर्स होने जा रहे हैं बस और थोड़े टाइम की बात है, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो फिर आपके वो स्टॉप लॉस भी मिल जाएगा जिससे आप रिस्क को मैनेज कर लोगे। तो फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.